So hello guys, last की वीडियो में हम लोगों ने देखा था और Dino से related कुछ basic terms को जैसे कि हम लोगों ने देखा था कि हम लोग अपने program में errors को कैसे handle कर सकते हैं और भी basic terms को देखा था जैसे कि statement protocols को कि उसमें हम लोग जब statement लिखते हैं अपने program में यह function बनाते हैं तो उसमें हम लोगों को किन-किन बातों के ध्यान रखना परता है आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं variables के बारे इसके उपर मैंने एक और पहले वीडियो बना शुका हूँ उसमें मैंने उपर-उपर से बात आया था कि variables क्या होते हैं आज की वीडियो में हम लोग deep dive करने वाले हैं, बहुत सारे confusions को हम लोग मिठाने वाले हैं, तो चलिए वीडियो को सुडू करते हैं सबसे पहले हम लोग introduction देखते हैं कि variable क्या होते हैं जब ही हम लोग program बनाते हैं, और दिनो का हो या कुछ भी हो, कोई सा भी program हो हम लोग उसमें कुछ value add करना चाते हैं, तो हम लोग direct अपने statement में नहीं लिख सकते हैं कुछ भी हम लोग statement में हम अपने direct नहीं लिख सकते हैं, उसको हम लोग पहले variable बना कर हम लोग उसमें assign करते हैं उसके बाद भी हम लोग उसको use करते हैं जैसे कि मान लीजे हम लोगों को एक variable बनाना, तो variable बनाएंगे उसका data, types देंगे, उसके बाद उसका नाम देंगे, उस नाम के अंदर हम लोग कुछ भी value add कर सकते हैं, जैसे कि इंटीर हो गया, floating point हो गया, character variable हो गया, बहुत सारे types होते हैं. तो आज की वीडियो मैं इसी सब topics को discuss करने वाला हूँ, कि हम लोग अपने प्रोग्राम में कैसे हम variable बना सकते हैं, variable का काम क्या होता है, example की तोर पे मैं आप लोगों को बताता हूँ, कि मान लीजे मैंने एक प्रोग्राम बनाया कि दो number को add करना है, तो दो number कुछ भी हो सकते ह जैसे की मान लीजे, अपने प्रोग्राम में मैंने एक पहला number बनाया, तो पहला number और दूसरे number को जोर के हम लोगों को result लेना है, तो क्या कड़ेंगा हम लोग सबसे पहले, दो variable बनाएंगे, एक variable पहले number के लिए, दूसरा variable दूसरे number के लिए, दोनों को हम लोग अपने को इस function में add करेंगे, उसके बाद फिर हम लोग इसको serial monitor पर या अपने program में हम लोग इस variable को use कर सकते हैं, addition को use कर सकते हैं, तो यह हो गया simple सा example, अब चलिए हम लोग थोड़ा deep type करते हैं कि यह variable actual में क्या होते हैं, यह कैसे काम करते हैं, तो सबसे पहले मैं discuss करना चाहूंगा integer variable क क्या होते हैं, यह कैसे काम करते हैं, माल दीजिए हम लोगों को program में integer number जो है, mathematics में integer number हम लोगों को use में लेना है, तो हम लोग सबसे पहले उसको बनाने के लिए simple सा लिखेंगे, int, उसके बाद फिर हम लोग उसमें नाम देंगे, integer 54, उसके बाद semicolon लगाएंगे, इसका मतरब क्या हुआ, हम लोगों को कुछ number कुछ value हम लोगों को अपने program lines of statement में हम लोगों को use में लेना है, हम लोग direct नहीं ले सकते हैं, हम लोग को variable बनाएंगे, उसके बाद फिर उसके अंदर हम लोग अपने program में इस statement में use में ले सकत हैं, तो यहां आप लोग इस screen पर देख सकते हैं, मैंने एक variable बनाया, integer variable, अभी हम लोग discuss करने, integer variable को, कि यह क्या होते हैं, तो example की तो पर आप लोग यहां पर देख सकते हैं, मैंने int लिखा है, उसके बाद पर variable का नाम दिया है, integer, assignment operator का use करके, उसके बाद मैंने लिखा है 54 यह integer variable, value है, मैंने इस variable में assign किया है, अब इसका मतलब क्या हुआ, मान लिजे मुझे integer value assign करना है, एक variable बनाना है, जिसमें मुझे integer value assign करना है, 54, 300, 200, whatever, जो भी हो, उसको हम लोगों को एक variable बना कर assign करना, variable बनाने का जो syntax है, कुछ इस type से, integer variable बना रहे हैं, तो हम लोग सबसे पहले लिखेंगे int, सब इस small letter में होगा, उसके बाद भी हम लोग variable बना रहे हैं, उसको कुछ नाम देंगे, आप अपने हिसाब से कुछ भी नाम दे सकते हैं, मैंने दिया है int, integer, उसके बाद assignment operator का use करके मैंने लिखा है 54, अब इसमें हम लोग कुछ और भी नमबर दे सकते इसमें आप लोग अपने accounting कुछ भी value add कर सकते हैं, तो यह हो गया integer variable, अब चलिए हम लोग चलते हैं character variable के उपर, कि character variable क्या होते हैं, तो next है, हम लोग अगर मान लिजे हम लोगों को program में कोई character या कोई सभी symbols का use करना है, तो उसके लिए हम लोगों को एक अलग variable बनाना पड तो अगर हम लोग इसको integer variable में add करेंगे, तो यह हमारे program में error आएगा, program हमारे सभी से काम नहीं करेंगा, तो इसके लिए हम लोगों को character variable बनाना है, तो उसका syntax है, सबसे पहले हम लोग लिखेंगे, care, आप लोग यहाँ देख सकते हैं, syntax highlight हो गया है, उसके बाद हम लोग लिखेंगे, variable का, जो हम लोग variable बना रहे हैं, उसका नाम हम लोग देंगे, example की तौर पर मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, character, assignment operator का use करेंगे, उसके बाद हम लोग character में कुछ भी लिख सकते हैं, अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, मैंने एक character variable बनाया, अब इसमें मैं कुछ changes करने वाला हूँ, जैसे कि यहाँ पर integer, मैंने उपर में integer variable बनाया, यहाँ पर मैंने variable का नाम दिया है, अब character variable को हम लोग लिखने का syntax है, कुछ इस type से, कि सबसे पहले हम लोग care लिखेंगे, उसके बाद आप लोग देखेंगे, यहाँ पर syntax highlight हो जागा, अब यह कोई सा भी color में हो सकता है, आ आपके उपर depend करता है कि आप किसे program कर रहे है, mobile phone से या अपने laptop या computer से, तो उसमें syntax highlight होगा, हमने लिखा है cal, उसके बाद फिर character variable का नाम दिया, तो यहाँ पर मैंने character लिखा, यहाँ पर इसको मैं my character भी कर सकता हूँ, उसके बाद assignment operator का use करेंगे, हम लोग assign करने के लिए, अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, single quotes के अंदर मैंने, जो भी character को मुझे assign करना, my character में, उसमें मैंने single quotes का use करके, उसके अंदर मैंने character assign किया, उसके बाद मैं यहाँ पर semicolon लगूँगा, तो यह हो गया semicolon इसका, तो guys semicolon इसका protocol हो गया, यह हो गया character variable बनाने का syntax, अब next हम लोग चलते हैं, floating point, अब floating point क्या होता, example की तोर पर मान लीजे, मैंने सबसे पहले बनाया था, integer variable, integer variable में क्या है, कि simple सा है, मुझे integer value का assign करना है, तो हम लोग int, नाम के data types का use करेंगे, अगर data types आप लोगों को नहीं पता, मैंने इसके उपर एक पहले ही video बनाया, आ आप लोग वहाँ से जाकर data types देख सकते हैं, क्या होता है, तो यहां हम लोग देख रहे हैं, integer variable, int मैंने 5, 6, 7, 4 value assign किया, अगर example की तोर पर मान लीजे, हम लोगों को program में use करना है decimal point, अगर decimal point value का use करना है, तो फिर हम लोग अगर integer variable में assign करेंगे, तो decimal point के बाद जितनी value है point और उसके साथ जितने value है, point के बाद, उसको program जो हमारा भूल लागा, उसको add नहीं करेगा, सिर्फ point के जो left side में है, हमारा value उसको add करेगा, तो अगर हम लोगों को floating point value, अगर program में add करना है, तो इसके लिए हम लोगों को data types मिला है, Arduino programming या C++ programming में, float नाम का, तो हम लोग simple सा हम लोग simple सा लिखेंगे, float, तो आप लोग यहां देख सकते है, syntax highlight हो गया, अब इसमें हम लोग पहले एक की तड़ा हम लोग अपने variable का नाम define करेंगे, example की तौर पर मान लिए हम लोग बच्पन से mathematics परते आ रहे हैं, तो हम लोगों को six, four, three, two, जो फी class में हम लोगों को पाई वैल्यू का यूज करना होता है, पाई यहांने की 3.14, 12, 22, पाई 7 इसका होता है, वैल्यू होता है, तो हम लोग को 3.14 यूज करना है, तो मान लीजे, मैंने float नाम का एक variable बनाया, तो उसका नाम दे देता हूँ मैं, पाई, अब इसमें मैं assignment operator का यूज करूँगा, अ अब इसमें क्या होगा, कि मुझे floating, decimal floating point का अगर use करना है, तो हम लोग लिखेंगे float, उसके बाद variable का नाम देंगे, assignment operator देने के बाद, हम लोग value लिखेंगे, मैंने यहां पा लिखा 3.14, उसके बाद हम लोग देंगे, इसका protocol, यानि की, semicolon, semicolon से हम लोग terminate करेंगे, तो य हम लोग देखें, unsigned variable, जैसे unsigned int, unsigned float, तो यह क्या होते हैं, माल लिखें हम लोगों को, हम लोग उपर में, हम लोगों ने बताया, integer variable, इसमें आप लोग देख सकते हैं, 5, 6, 7, 4, यह भी unsigned variable है, अगर हम लोग चाहते हैं कि, माल लिखें, सबसे पहले मैं आप लोगों को ब बनाया, तो यह read and write दोनों हो सकता है, variable, integer variable के अंदर, हम लोग इसमें, मैंने assign किया, 5, 6, 7, 4, अगर हम लोग इसको functions के अंदर, इस statement में लेते हैं, तो इसकी value को change भी कर सकते हैं, example की तोर पे माल लीजे, मैं इसमें add करूंगा, तो integer variable में हम लोग नई value को change करके add कर सकते हैं तो आप लोग यहाँ पर देखेंगे कि integer variable है, उसमें मैंने कुछ value add कर दिया, तो इसका value जो change हो जागा, तो change होने के बाद या plus minus जो भी है, उसके बाद ये plus भी हो सकता है, minus भी हो सकता है, लेकिन अगर हम लोगों को चाहिए कि अपने program में कि कोई ऐसा variable हो जिसमें हम लोगों को चाहिए कि unsigned value हो, पलस में हो, तो इसके लिए हम लोग use करते है unsigned, हम लोग unsigned variable बनाने चलिए हम लोग simple सा लिखेंगे, unsigned int, अगर हम लोग integer variable बना रहे हैं, तो आप लोग यहाँ देख सकते है, unsigned मैंने लिखा, syntax highlight हो गया, उसके बाद integer variable बना रहे है, तो हम लो float variable बना रहे है, float data types का, तो हम लोग लिखेंगे, float, तो यहाँ आप लोग देख सकते है, float, यहाँ पर syntax highlight हो गया, तो मैं यहाँ पर simple सा बनाऊगा unsigned int, assignment operator का use करके, उसमें मैंने value, कुछ भी assign कर सकता हूँ, 6, 4, 5, अब यह क्या होगा, कि जब भी हम लोग अपने program में इसको use करेंगे, तो अगर माल लिजे, in case, हमारा जो यह value है, unsigned int, sorry, मैंने variable का नाम नहीं दिया, इसका नाम मैंने दे दिया, hello name का variable बनाया, अब इसको जब भी हम लोग अपने program में use करेंगे, तो अगर calculation करेंगे, plus, minus, जो भी है, तो अगर यह minus में होगा, तो इसका जो value है, minus में सो नहीं होगा, सिर्फ plus में सो होगा, यानि कि unsigned रहेगा, हम लोग बच्पन से परते आ रहे हैं, कि plus value जो है, वो hidden रहता है, दिखाई नहीं देता, मतलब hidden रहता है, किसी भी number के पहले, अगर हम लोग minus करते हैं, तो वो सो हो जाता है, लेकिन plus value सो नहीं होता, तो हम लोग इसलिए unsigned variable का use करके, हम लोग अपने variable को unsigned रख सकते हैं, अपने आगे के program state, lines of code में, तो यह हो गया unsigned int, hello नाम का एक variable बनाया, 645, इसमें मैंने value assign कर दिया, अब next हम लोग चलते हैं, constant, constant क्या होता है, constant variable guys हम लोग तब बनाते हैं, सबसे पहले हम लोग उपर में देखते ह integer variable से, int, इसमें मैंने पहले भी बताया कि इसमें read और write कर सकते हैं, plus, minus, जो भी add करके हम लोग इसमें नही value का add कर सकते हैं, integer नम के variable के अंदर, लेकिन अगर हम लोगों को कभी-कभी program में जरूरत परते हैं, कि मान लीजे हम लोगों को, जो integer variable बनाना है, कोई सा भी variable बनाना तो उसके value को change नहीं होने दे, value जैसा है, वैसे ही रहे, तो इसके लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं, constant का, यानि c, constant का इस्तेमाल करते हैं, इसको लिखने का protocol है, syntax, c, o, n, s, t, आप लोग यहां देख सकते हैं, syntax highlight हो गया, constant, अगर हम लोग integer variable बना रहे हैं, तो हम लोग simply सा लिखेंगे, int, तो guys, यहां आप, आप लोग देख सकते हैं, मैंने integer variable बनाया, constant int, my constant, assignment operator का हम लोग use करेंगे, इसमें जो भी हम लोग value देंगे, example की तोर पे, माल लीजे, मैंने 6 दिया, semicolon से terminate किया मैंने, अब यहां पे, आगे मैंने, इस variable को हम लोग कह सकते हैं, कि read only variable, इसमें हम लोग write नहीं कर सकते हैं, value को इसके change नहीं कर सकते हैं, सिर्फ इसको read कर सकते हैं, तो आगे की हम लोग functions में, lines of code में इसको हम लोग सिर्फ read कर सकते हैं, write नहीं कर सकते हैं, माल लीजे हम लोगों को 6 में add करना है, कुछ value add करना चाहते हैं, माल लीजे 6 plus 4 equal to 10 करना तो अगर हम लोग ऐसा करेंगे तो हमारे program में error आएगा तो इसलिए हम लोग इसको read-only variable कहते हैं इसमें सिर्फ हम लोग इसको read कर सकते हैं, write नहीं कर सकते हैं तो आप लोग देख सकते हैं constant variable बनाने का, constant data types variable बनाने का कुछ syntax इस टाइब से है तो guys यहां तक मैं समझता हूँ कि आप लोगों को सारी बात है clear हो चुई होगी variable के पाड़े में अब हम लोग next चलते हैं local variable और global variable इसमें बहुत सारे लोगों को confusion होते हैं कि local variable क्या होते हैं और global variable क्या होते हैं तो आप लोगों को मैं एक example की तोर पर समझाता हूँ माल लिए हम लोगों ने यहां बनाया बहुत सारे मैंने चार variable बनाया int, care, float, unsigned, int, constant, int अब यहां पर मैंने 5 variable बनाया है 5 जो है सभी functions से बाहर कोई भी किसी functions के अंदर नहीं है तो इस variable को हम लोग कह सकते हैं कि यह global variable है इस variable को हम लोग किसी भी functions में use कर सकते हैं अब example की तोर पर यह हो गया global variable अब हम लोगों को local variable बनाना है माल लिए wide loop के अंदर हम लोग लिखेंगे int, integer variable बनाना है इसका कुछ मैं नाम दे देता हूँ माल लिए example की तोर पर int var equal to 5 semi-colon से terminate करेंगे इसको तो guys यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं wide loop के अंदर मैंने एक integer नाम का variable बना है जिसमें मैंने value assign किया 5 अब यह क्या होगा var नाम के variable को मैं किसी और function मान लिए मैं अपने program में कोई दूसरा भी function बना रहा हूँ example के तोर पर यहाँ पर मैं बना रहा हूँ check sensor नाम का variable मैंने बताया तो यहाँ आप लोग देख सकते हैं check sensor नाम का मैंने variable बनाया यहाँ आप लोग देख सकते हैं int check sensor नाम का मैंने एक variable बनाया अब इसके अंदर क्या होगा कि अगर मैंने wide loop के अंदर int var नाम का एक variable बनाया अगर इसको हम लोग यूज करना चाहते हैं किसी और वारियेबल, functions के अंदर तो हम लोगों को प्रोग्राम में error देखने को मिलेगा क्योंकि ये जो variable है इसको हम लोग कहेंगे local variable ये किसी functions के अंदर बनाय जाते हैं ये जिस भी functions के अंदर बनाय जाते हैं अगर मैंने वाइड लूप के अंदर variable बनाया अगर मैं चाहता हूँ कि इसको int check sensor नाम के functions के अंदर मैं use कर लूँ तो ऐसा possible नहीं है इसको मुझे उपर में सभी सारे functions से बाहर मुझे लिखना पड़ेगा तो int var नाम का जो variable मैंने बनाया है इसको मुझे global variable बनाने पड़ेगा global variable उसे कहते हैं जो सारे functions से बाहर variable हम लोग बनाते हैं उसे हम लोग global variable कहते हैं तो guys यहां तक आप लोगों को बाते clear हो गई होगी कि local variable और global variable क्या होते हैं तो guys अब हम लोग चलते हैं कि variable को लिखने का जो rules है वो क्या होते हैं रूल्स हम लोग किन किन रूल का फॉलो कर सकते हैं, करते हैं अपने variable को बनाने में, तो guys जब भी हम लोग variable बनाते हैं, तो उसका data types हम लोग लिखते हैं, उसके बाद हम लोग लिखते हैं उसका नाम, variable का नाम लिखते हैं, तो variable का जो हम लोग नाम लिखते हैं, उसको हम दिया, उसका नाम दिया, इसको मैं थोड़ा चेंज कर देता हूँ, बहुत confusion होड़ा है इसमें, my integer, अब आप लोगों को यहां से clear होता होगा, मैंने data types का use किया, int, उसके बाद उसका नाम दिया, यानि कि identifier इसको कहते हैं हम लोग, my integer, इसको हम लोग identifier कहते हैं, उसके बाद हम हम लोग assignment operator का use करके, इसमें value put कर सकते हैं, assign कर सकते हैं, तो यह हो गया simple सा variable बनाने का, अब इसमें हम लोग identifier जो हम लोग देते हैं, मान लीजे, my integer, मैंने लिखा है, तो इसको लिखने का कुछ rules होते हैं, जैसे कि मैंने सबसे पहले लिखा है, int, इसका data type दिया, अब इसमे लिखने का कुछ rule होता, हम लोग क्यों ही कुछ नहीं लिख सकते हैं, जैसे कि मान लीजे, हम लोग इसमें सबसे पहले यूज करते हैं, variable बनाने में यूज कर सकते हैं, अपर केस, क्या होता है, capital letter, जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने M लिखा है, तो यह हो गया, अब lowercase क्या होता है, uppercase और lowercase हम लोग अपने variable बनाने में यूज कर सकते हैं identifier में, lowercase हो क्या m, small m, तो इसको हम लोग कहते हैं lowercase, तो uppercase lowercase हम लोग अपने variable को identifier बनाने में यूज कर सकते हैं, हम लोग number का भी use कर सकते हैं, example के तर पर कुछ भी number है लेकिन हम लोग सबसे तीन टाइप से हम लोग variable को identifier को बनाते हैं upper case, lower case, numbers और underscore underscore क्या होते हैं आप लोगों को मैं डिस्प्लेइप देखाता हूँ यह होगिया underscore अगर हम लोग कोई सभी variable बनाते हैं उसमें उसका जो नाम देते हैं यानि identifier बनाते हैं उसका identifier देते हैं तो उसको लिखने का कुछ syntax इस टाइप से हैं कि हम लोग या तो upper case, lower case से start करेंगे या underscore से start करेंगे हम लोग अगर number से start करते हैं मान लीज़े 67 अगर 75 मैंने यहां पर assign किया identifier में लिखा तो अगर हम लोग ऐसे variable बनाएंगे जिसमें सबसे पहले number से start हो तो इसमें हम लोगों को error मिल सकता हम लोग इसको जो लिखने का syntax है सबसे पहले हम लोग underscore या फिर upper case या lower case स हम लोग starting कर सकते हैं उसके बीच में हम लोग कुछ number देख सकते हैं तो इससे हम लोगों को program में error नहीं आएगा हम लोगों कोई symbols यूज कर लिया या फिर हम लोगों कोई number यूज कर लिया तो इससे हम लोगों के program में error आ सकता है तो guys यह थे कुछ identifier बनाने की rules तो guys उमीद कर करते हैं हम लोग को कोई भी कन फूर रहे गहा हो तो आप लोग मुझे इंस्ट टाइब पर फॉलो करके आप मुझे वहाँ क्वेरिश्टियू कर सकते हो मैं एप लोग के आंसर वहां करूंगा और अगर वीडियो अच्छी लगह हों तो इसे लाइक करना शेयर करना और शाथ